Hello friends, X4 Wallis Men, मैं आप सभी का एक बार फिट से सुआगत है, आज हम इस वीडियो में गांधिवाद की विचारधारा को अच्छे समझने जा रहे हैं तो friends, गांधी जी की विचारों को ही गांधिवाद की संग्या दी जाती है इस वीडियो में हम गांधिवाद से जुड़ी जितनी भी विचारधारा है उन्हें अच्छे समझ लेंगे, तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखें तो friends, गांधिवाद भारती दार्शनिक महात्मा गांधी के विचारों पर आधारित है गांधिवाद भातिक प्रगर्ती की तुलना में मनुष्य के नैतिक और आध्यात्मिक पुन्रुथान को महत्व देता है कहने का मतलब यह है कि गांधिवाद मनुष्य के नैतिक और आध्यात्मिक गुणों को महत्व दे रहा है नैतिक का मतलब यही है कि वैक्ति अपने कर्टव्यों का पालन करें नीती के अनुसार चलें और अपने इश्वर पर विश्वास इत्यादी रखें जिससे की शांती का मोहल समाज में बना रहे गांदीवाद धर्म को नैतिक उत्थान का साधन मानता है इसलिए सभी धर्मों के प्रती एक जैसी सम्मान की मांग करता है मतलब गांदीवाद चाहता है कि सभी धर्मों को एक जैसा सम्मान मिले सभी धर्मों को एक बराबर समझा जाए गांधिवाद सभी मनुश्यों को शरीर शिरम की और प्रेरित करता है कहने का मतलब यह है कि जो गांधिवाद है वो कहता है कि सभी मनुश्यों को अपनी आवश्यक्ताओं की पूर्ती के लिए शारिरिक शिरम करना चाहिए गांधिवाद साधानता भारी मशीनों के प्रयोग को बढ़ावा नहीं देता और प्रोध्योगी की प्रधान उद्योगों की जगा श्रम प्रधान उद्योगों को वरियता देता है ताकि विशाल जनसंख्या को रोजगार में लगाया जा सके तो यहाँ पर गांधिवाद का विचार यह है कि जो बड़े उद्ध्योग होते हैं जिसमें जादर जादर टेक्नोलोजी प्रोध्योगी का प्रियोग होता है उसमें क्या होता है कि जो मशीने होती है वो कई सारे मनुष्य का काम खुदी कर लेती है जिससे कि कई सारे लोगो को बेरोजगार कर दिया जाता है तो यहाँ पर गांदी जी का विचार रही था कि शर्म परदान उद्योगों को जादर जादा बढ़ावा दिया जाना चाहिए जिससे कि लोगों को रोजगार मिल सके तो फ्रेंट्स गांदी वाद में पहला जो अर्थ है वो है वैक्ति के इस्तर पर और दूसरा अर्थ है राजनीति के इस्तर पर तो स्वराज का पहला अर्थ यह है कि वैक्ति अपने आपको नैतिक रूप से सूद्रिन कर सके जिससे कि उसे असली माईने में सही अर्थ में स्वातंतरता मिल सके और जो दूसरा अर्थ है वो ये है कि विदेशी शाषन से वैक्ति को स्वाधीनता प्राप्थ हो मतलब स्वातंतरता प्राप्थ हो जिससे कि हो अपने राश्ट्र का निर्मान कर सके और जो सवीन्य अवग्या और सत्या गिरह का सिध्धानत है वो आहिंसा का सहरा लेकर किस तरह राजनीतिक विरोत किया जा सकता है और सविन्य आवग्या और सत्यागिरह का जो सिध्धान्त है वो यह बताता है कि किस तरह अहिंसा का सहारा लेकर राजनितिक विरोत किया जा सकता है अगर जरूरत है तो मतलब अगर राजनितिक विरोत करना है तो वो अहिंसा के सहारे होना चाहिए गांधी वाद से जुड़ा जो सर्वोदे का सिध्धानत है वो ये कहता है कि जाती धर्म या लिंग इत्यादी के अधार पर बिना किसी भेदभाव के सभी लोगों का कल्यान होना चाहिए किसी के साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए, सभी का विकास होना चाहिए तो अब हम बात करते हैं आइंसा की जो कि गांधी वाद का मूल मंतर है इसका आर्थ यह है कि कोई भी वैक्ति को ऐसा कारे ना करे जिससे किसी दूसरे वैक्ति को परिशानी हो और यह है गांधी वाद का मूल मंतर है इसके बाद हम बात करते हैं आपरिग्रह की आपरिग्रह का सिद्धान्त यह कहता है कि वैक्ति को समाज में उतना ही लेना चाहिए जो समाजिक संपदा है, जो प्राकृतिक संपदा है उससे उतना ही गरन करना चाहिए जितनी उसको तातकालिक आवशकता हो यानि की माल लीजिए अगर आज की टाइम पर अगर हमें तीन लीटर पानी के आवशकता है तो ऐसा ना हो कि हम तीस लीटर पानी कठा करने जितनी हमें तातकालिक आवशकता है हमें उतना ही घ्रन करना चाहिए तो फ्रेंट्स गांदी वाद का विश्वास है कि जब सब मनुष्य अहिंसा का पाठ सीख जाएंगे तब समाज में कोई कलह, संगर्श, भै, अपराद नहीं रह जाएगा कहने का मतलब यह है कि जो गांदी वाद का सिध्धान्त है वो एक शांती पूर्ट सिध्धान्त है जो समाज में शांती के स्थापना करना चाहता है जिसमें हमने देखा कि सर्वी को रोजगार भी दिया जा सकता है जिसमें हमने कई सारी शांति की बातों को भी समझा तो इस वीडियो में बस इतना है और अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो प्लेज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जाज़ा शेयर करें लाइक करें ठैंक यू